हनुमान जी को भगवान राम का सबसे प्रिय भक्त माना जाता है। हनुमान जी भगवान राम से बहुत प्रेम करते थे। जब श्री राम अयोध्या के राजा बने तब हनुमान जी दिन रात उनकी सेवा में लगे रहते। एक दिन की बात है श्री राम जी के दरबार में एक सभा चल रही थी। उस सभा में सभी वरिष्ट गुरू और देवतागन मौजूद थे। चर्चा का विशय था कि राम ज्यादा शक्तिशाली हैं या राम का नाम। सब लोग राम को अधिक शक्तिशाली बता रहे थे और न नारद मुनी की बात कोई सुन ही नहीं रहा था। हनुमान जी इस चर्चा के दौरान चुप चाप बैठे हुए थे। जब सभा खत्म हुई तो नारद मुनी ने हनुमान जी से कहा कि रश्य विश्वामित्र को छोड़ कर वो सब रश्य मुनियों को नमस्कार करें। हनुम नारद मुनी से इस संकट का समाधान पूछा। नारद ने कहा। आप बेफिक्र होकर राम नाम का जाप करना शुरू करें। हनुमान जी ने ऐसा ही किया। वो आराम से बैठ कर राम नाम का जाप करने लगे। श्री राम ने उन पर अपना धनुश बान तान दिया। साधारन तीर हनुमान जी का बाल भी बांका न कर सके। जब हनुमान जी पर श्री राम के तीरों का कोई असर नहीं हुआ, तो उन्होंने ब्रहमांड के सबसे शक्तिशाली शस्त्र ब्रहमास्त्र का उप्योग किया, लेकिन राम नाम जपते हुए हनुमान पर ब्रहमास्त्र का भी कोई प्रभाव नहीं पड़िड़ा। बात को बरता देख नारद मुनी ने रशी विश्वामित्र से हनुमान जी को क्षमा करने को कहा. तब जाकर विश्वामित्र ने हनुमान जी को क्षमा किया.